नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है आचार्य और गुरुजन ही सच्चे मार्गदर्शक। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। आज के मास्टर अथवा अध्यापक वेतनभोगी कर्मचारी होते हैं जो चंद सिक्कों को पाने के लिए अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए पढ़ाने का व्यवसाय अपनाए हुए हैं। यदि इन्हें कोई अन्य कार्य जिससे अधिक आय होती तो तत्काल अध्यापन के व्यवसाय को छोड़कर अपना लेते हैं। इस कारण इनका हित शिष्य को उत्तम बनाने का न होकर अपने परिवार की भलाई होता है। प्राचीन काल में शिक्षा निःशुल्क थी। पढ़ाने वाला आचार्य या गुरु वानप्रस्थ लेने के पश्चात अपने आप को तपाने का कार्य करता था। वह जन कल्याण के कार्य भी अपनी क्षमता के अनुसार करता था। इससे उसे धन की आवश्यकता नहीं थी। इस कारण वह अपनी निःशुल्क सेवाएं देता था। इन सेवाओं में शिक्षा भी एक थी या शिक्षा गुरुकुलों के नाम से केंद्रित होकर दी जाती थी। इन गुरुकुलों में आचार्य रूप में जो गुरुजन होते थे वह शिष्य का माता पिता के समान अच्छे हृदय से पालन करते, उससे पूर्ण मानव बनाने का कार्य करते। अतः वह अपने शिष्यों के सच्चे हितचिंतक, सच्चे मार्गदर्शक होते थे। इस बात का वर्णन हमें ऋग्वेद के दस बत्तीस सात मंत्र में मिलता है, जो इस प्रकार है। मंत्र में कहा गया है, मंत्र इस प्रकार है: अक्षेत्रविंत क्षेत्रविदम हप्राट सा प्रीति छत्र विदानुशिष्ट एत द्वे भद्रमनुशासन शोत स्तुतिम विन्दयत्यन्न संजनाम। ऋग्वेद दस बत्तीस सात मंत्र उपदेश कर रहा है कि जो व्यक्ति किसी भूमि अथवा क्षेत्र को नहीं जानता वह निश्चित ही उस भूमि, उस क्षेत्र के संबंध में जानने की अभिलाषा करते हुए प्रश्न करता है। इस प्रकार ही जो किसी स्थान के संबंध में नहीं जानता वह उस स्थान के संबंध में भी जानना चाहता है। किंतु प्रश्न उठता है कि इस संबंध में किससे जाने, अपनी जिज्ञासा का समाधान पाने के लिए किससे पास जावे। उत्तर एक ही है, वह है कि इस भूमि के बारे में जो इस स्थान के बारे में जानता है उसके पास जावे और उसके संबंध में जानकारी प्राप्त कर ले। जिसको एतत् संबंधित कुछ पता ही नहीं उसके पास जावे भी तो उसे कुछ मिलने वाला नहीं है। अतः जिस विषय की जानकारी जिसके पास नहीं होती उस विषय में उस व्यक्ति के पास जाने से कोई लाभ नहीं होता, और जिसकी होती है उसी के पास जाना होता है। जिस विषय संबंधित अथवा भूमि संबंधित जानकारी पानी हो उस विषय संबंधित व्यक्ति के पास पहुंच जाए तो वह विषय की अनुकूलता होने के कारण उस विषय में उसकी अनुकूलता के अनुसार नियमबद्ध होकर उस विषय के निपुणता पा लेता है। उस विषय में आगे निरंतर बढ़ता चला जाता है। यही गुरु और शिष्य प्रणाली है। यही निश्चित रूप से शिक्षा और अनुशासन का सुख है। यही शिक्षा और अनुशासन से मिलने वाला कल्याण है। इससे ही शिष्य अनुशासन के मार्ग पर चलते हुए अपने अभिष्ट को, अपने शुभ कामना को प्राप्त करने वाले मार्ग को प्राप्त कर लेता है। इस सब वर्णन से एक बात स्पष्ट होती है वह है गुरु का चयन। आज भी जब विद्यार्थी पढ़ने के लिए जाता है तो सर्वप्रथम वह स्थान का चयन करता है, भूमि का चयन करता है। भूमि है उसका अभिष्ट विषय जिसे उसे पढ़ना है, स्थान है उस आज का महाविद्यालय जहाँ उसे प्रवेश लेना है। किंतु आज के विषय और स्थान के आधार पर हमें यह सब नहीं मिल पाता जो प्राचीन गुरुकुलों में मिलता था। आज की शिक्षा की एक विकट समस्या बन गई है। आज की शिक्षा का समाधान भी हमें वेदों में मिलता है। वेद कहता है कि जब बालक को गुरुकुल भेजा जाता था तो उस समय पहले उस भूमि की खोज की जाती थी जहाँ जाकर बालक ने रहना होता था, शिक्षा प्राप्त करनी होती थी। या भूमि बालक के स्वास्थ्य के लिए कितने उत्तम है, इस भूमि पर रहते हुए वह उत्तम प्रकार की शिक्षाएँ प्राप्त कर सकता है या नहीं, यहाँ का आचार्य कितना योग्य है, उसे शिक्षा दान करने की कितनी इच्छा है, शक्ति है, वह सब खोज करना होता था। तब ही बालक को उसके स्थान पर भेजा जाता था। इस प्रकार ही स्थान पर जाकर बालक बड़ी लगन से, बड़ी मेहनत से अनुशासन में रहते हुए विद्या के साथ विनोद करते हुए कल्याण के मार्ग का पथिक बनता था। उच्च ज्ञान पाने के मार्ग पर बढ़ते हुए सब प्रकार की सफलताएँ पाने का यत्न करता था। इस मंत्र का शिक्षा विज्ञान की दृष्टि से अत्यधिक महत्व है। जिस प्रकार कोई नया व्यक्ति किसी ऐसे नगर में जाता है वहाँ पहले कभी नहीं गया होता, इस कारण से उसे उस नगर के मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। वह अपने अभिष्ट स्थान पर पहुँचने के लिए थोड़ी-थोड़ी दूरी पर जाकर किसी व्यक्ति से जो उस क्षेत्र के संबंध में जानता है मार्ग पूछता है, जानकारी पाकर आगे बढ़ जाता है। ठीक इस प्रकार ही जिज्ञासु बालक भी अपने क्षेत्र के विषय में निरंतर अपने गुरुजनों से मार्गदर्शन लेता है और इस प्रकार अपनी जिज्ञासाओं के द्वारा बार-बार अपने गुरुजनों से प्रश्न करते हुए अपने अभिष्ट ज्ञान को पाने के सफल होता है और उसे पाकर स्वयं को सुख का अनुभव कराता है। वेदों में उपमाओं का अत्यधिक प्रयोग किया गया है। ऊपर का यह सारा संवाद भी उपमाओं पर ही आधारित है। इसमें भूमि और स्थान का प्रयोग गुरुकुल आचार्य के लिए हुआ है। इस उपमा के माध्यम से यह बताया गया है कि गुरु का कार्य शिष्य को मार्गदर्शन करना होता है। उस मार्गदर्शन में केवल पुस्तकी ज्ञान देना अथवा पुस्तक मात्र का पाठ नहीं होता, बल्कि बालक का समग्र विकास ही गुरु का कार्य होता है। प्राचीन गुरुकुलों में जो किया जाता था, किंतु आज के शिक्षा में कहीं दिखाई नहीं देता। शिक्षा विज्ञान में इस महत्वपूर्ण पक्ष को ऋग्वेद में इस प्रकार दर्शाया गया है। क्षेत्र विधि दिश आहावि पृच्छ्यते। ज्ञान क्षेत्र जिसे मंत्र में भूमि कहा जाता है को जानने वाला इसका ज्ञाता किसी विषय का विशेषज्ञ होने के कारण जो जिज्ञासु उसके पास आता है विशेष रूप से प्रश्न करने के लिए अपने शिष्य को निश्चित ही मार्ग बता देता है और अभिष्ट ज्ञान दे देता है। इस प्रकार उसका मार्गदर्शक बन जाता है। वह इसके समाधान का कारण बनता है और इस सिद्धांत को स्वीकार किया गया है। सिद्धांत का वेद में इतने स्पष्ट और उत्तम विधि से उत्तम शब्दों में बताया गया है कि सब स्पष्ट हो जाता है। इसीलिए भारत की जो शिक्षा पद्धति थी उसमें कुछ बातें स्पष्ट थी। गुरु शिष्य का जो संबंध के बारे में बातें थी कि गुरु जो होता था वो पार्ट टाइम अध्यापक नहीं होता था, मतलब कुछ समय के लिए जो शिक्षक होता था, अंशकालीन शिक्षक वो नहीं होता था, वो पूर्णकालीन शिक्षक होता था, गुरु होता था, वो वहीं रहता था। शिष्य जो है तलाशते हुए योग्य गुरु के पास जाते थे। चूंकि जो अध्यापक होता था वो वानप्रस्थी होता था, वो ईश्वर के मार्ग की ओर चलने वाला होता था अपनी अंतिम साधनाओं की तरफ, इसीलिए वो जो है बिना स्वार्थ के अपना ज्ञान जो है बांटता था बच्चों को, उनको योग्य बनाता था और समाज के कार्य भी करता था, अपने से जितना बन सकता था। इसी कारण वो व्यवस्था एक उत्तम व्यवस्था थी, सुदृढ़ व्यवस्था थी, मजबूत व्यवस्था थी। इसी के कारण उससे बहुत अच्छे अच्छे लोग निकले। ओम। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।